नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस नाइंटीन में मैं हूँ आपके साथ मिनु चोहन आईए नज़र डालते हैं इस वक्ती कुछ खास खबरों पर हिंडोली पुलिस थाने के बाहर शुकरवार को भाजपा नेता ओमेंदर सिंग हाडा के नेत्वत में अतिवस्टी वबार से हुए खराबे का मुआवजा देने को लेकर धर्णा परदशन किया उसके बाद SDM मुक्येश कुमार चोदरी को मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन दिया गया इस दोरान BJP के पदातिकारियों ने धर्णे को संबोधित करते वे कहा कि हाली में अतिवस्ट वबार से कई किसानों की फसले बरबाद हो गई जिससे किसानों को लाखो रुप्यों का नुकसान हुआ है लेकिन राज्य सरकार ने अभी तक छेतर भर में हुए खराबे के किसानों को मुआजा नहीं मिला तो वहीं विजेपी के बदादिकारियों ने संबोधित करते वे कहा कि कॉंग्रेस जुम्ले की सरकार है सत्ता से आने से पहले बड़े बड़े वादे किये थे जो अभी तक पूरा नहीं किये गए वहीं भाजबा परदेश कार्यकारणी सदशे ओमेंदर सिंग हाडा ने धर्णे को संबोधित करते वे कहा कि विजेपी के कार्याले में कभी किसानों को कोई समश्या नहीं आनी विजेपी सरकार ने जो वादे किये थे वो पूरे हुए है सरकार को किसानों के लिए नई-nई योजनाय शुरू करनी चाहिए ताकि किसानों को भरपूर लाब मिले वहीं हाडा ने कहा कि जब तक सरकार किसानों को खराबे का मुआवजा नहीं देती तब तक धर्णा अंचारी रहेगा हिंडोली से नियूस 19 के हमारे समवादाता इसलाम खान की एक रिपोर्ट